Dosto ish video me mai apko batane wala hoon ki Facebook par follow ko unfollow kaise kare. अगर आपने Facebook पर किसी पेज को या किसी पर्सन को Follow किया हुआ है, अब आप उसको Unfollow करना चाहते हैं तो कैसे आप Unfollow करेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। बहुत ही ईजी है। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने Facebook ऐप को ओपन कर लेना है। Facebook ऐप को ओपन करने के बाद अब यहाँ किनारे में आपको तीन लाइन या फिर प्रोफाइल आइकन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आप इस पेज पर आ जाएंगे तो आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, इस पर क्लिक कर दीजिए। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है एकदम से। तो यहाँ पर देखिए आपको एक सेक्शन मिलेगा your activity, इसमें एक ऑप्शन है एक्टिविटी लॉग, आपको इस पर क्लिक कर देना है। एक्टिविटी लॉग में आप यहाँ से भी आ सकते हैं। आपको क्या करना है, अपने Facebook प्रोफाइल के अंदर आ जाना है। फिर यहाँ आपको तीन डॉट दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर भी आपको एक्टिविटी लॉग का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आप सेम इसी सेटिंग में आ जाएंगे। एक्टिविटी लॉग में आने के बाद यहाँ ऊपर देखिए आपको ब्लू कलर से कुछ बटन दिख रहा होगा, तो यहाँ इसको थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिए। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा Following, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप Following पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी पूरी हिस्ट्री आ जाएगी कि आपने किस पेज को Follow किया था, किसको Unfollow किया था। तो अभी देखिए यहाँ पर मैंने जिसको Unfollow किया था वो यहाँ पर नीचे आ गया है। जैसे यहाँ पर देखिए मैंने इस अकाउंट को Unfollow किया था तो ये आ गया, और ये वाले अकाउंट को Unfollow किया था तो ये भी आ गया। तो यहाँ पर ये दिखा रहा है किसको Unfollow किया था, और यहाँ ऊपर देखिए दिखा रहा है कि मैंने किसको Follow किया था। तो यहाँ पर जिसको मैंने Unfollow किया था उसका अकाउंट ओपन हो जा रहा है, लेकिन जिसको मैंने Follow किया था उसका अकाउंट ओपन नहीं हो रहा है। ये देखिए मैं क्लिक कर रहा हूँ, ओपन नहीं हो रहा है। तो अगर आप इसको Unfollow करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ से उसका नाम देख लेना है। जो अकाउंट यहाँ पर है जिसको आपने Follow किया है उसका यहाँ से नाम देख लीजिए। जैसे ये अकाउंट है फ़नी कार्टून्स करके। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से बाहर आना है। फिर यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको वो अकाउंट सर्च कर लेना है जिसको आपने Follow किया था। और यहाँ पर हम पेजेस में आ जाते हैं क्योंकि मैंने पेज Follow किया था। अब देखिए यही वो अकाउंट है जिसको मैंने Follow किया था, तो यहाँ पर Follow लिखा हुआ आ चुका है। तो अब क्या करना है, इस अकाउंट को ओपन करना है। अकाउंट को ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए Following लिखा है, इस पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ नीचे लिखा हुआ आ जाएगा Unfollow, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब ये जो पेज है ये Unfollow हो जाएगा। ये देखिए ये Unfollow हो गया। तो यहाँ से भी आप Unfollow कर सकते हैं। और अगर आपने बहुत सारे अकाउंट को Follow कर लिया है, सबको आप यहाँ बारी बारी से सर्च नहीं कर सकते, तो आपको क्या करना है, अपने प्रोफाइल में आना है। प्रोफाइल में आने के बाद यहाँ आपको तीन डॉट दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ टर्न ऑन पर क्लिक करके अपने Facebook account में प्रोफेशनल मोड ऑन कर लेना है। देखिए प्रोफेशनल मोड ऑन हो गया। अब यहाँ से आप बाहर आ जाइए। अब अपने अकाउंट को एक बार रिफ्रेश करना है। जैसे आप अपने अकाउंट को प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट कर देंगे तो यहाँ पर वो सारे अकाउंट दिखा देगा जिसको आपने Follow किया होगा। पहले हमारे अकाउंट में नहीं दिखा रहा था कि हमने कितने अकाउंट को Follow किया था, लेकिन अब दिखा रहा है कि हमने कितने अकाउंट को Follow किया है। तो यहाँ पर टू Following है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे तो वो सभी अकाउंट आ जाएगा जिसको आपने Follow किया है। तो अब यहाँ से आप उन सभी अकाउंट को बारी बारी से ओपन कर सकते हैं, आपको सर्च भी करने की ज़रूरत नहीं है।
और यहाँ पर आप Following की जगह पर क्लिक करके यहाँ से आप Unfollow कर सकते हैं। ये देखिए मैंने Unfollow कर दिया और इसी प्रकार से ये वाला जो अकाउंट है यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं और यहाँ से इसको भी Unfollow कर लेते हैं। तो अब देखिए हमें सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। तो जब आप अपने Facebook account को प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट कर लेंगे तो आप एक ही क्लिक में सबको Unfollow कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ पर Following जीरो हो गया है। तो इस प्रकार से आप Facebook पर Follow को Unfollow कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।